नमस्कार। अपने भारत में एक कहावत है कि धिक्कार है ऐसे दुश्मन की दुश्मनी पे अगर जिसका दुश्मन चैन की नींद सोता हो। और दुनिया में एकमात्र देश है इजराइल जिसका दुश्मन कभी चैन की नींद नहीं सोता। जी हाँ, इजराइल। यह है इजराइल का नक्शा और यह है इजराइल। ये मिडल ईस्ट का मैप है, एशिया में मिडल ईस्ट पड़ता है। तो ये मिडल, मिडल ईस्ट एशिया में ये जो देख रहे हैं यही है इजराइल का मैप। अपने भारत के राजस्थान को अगर तीन टुकड़ों में बांट दिया जाए तो जो सब, सबसे छोटा टुकड़ा होगा वो भी इजराइल से बड़ा होगा। कमाल की टेक्नोलॉजी है, कमाल का डिफेंस है, ठीक है। लेकिन आपको जानकर यह हैरानी होगी कि 1948 से पहले दुनिया में इजराइल नाम के किसी देश का कोई अस्तित्व ही नहीं था, ठीक है। तो आज हम जानेंगे कि आखिर कैसे इजराइल का गठन हुआ, किस तरह से दुनिया के नक्शे पे एक इजराइल नामक देश का अस्तित्व आया, ठीक है। 19वीं सदी की शुरुआत में दुनिया के कई देशों में राष्ट्रवाद की लहर चल पड़ी। इटालियन इटली की मांग करने लगे, जर्मनी जर्मन जो है जर्मनी की मांग करने लगे, ठीक है। तो इस तरह से यहूदियों में भी एक अलग देश की इच्छा उठी कि यहूदियों का एक अलग देश हो, अपना एक अलग देश हो। अब ये अलग, चूंकि यहूदी जो थे ये पूरे यूरोप में, एशिया में, अफ्रीका में, इन सब जगहों पे फैले हुए थे, एक जगह यहूदी संगठित नहीं थे। तो इसलिए यहूदियों के लिए ये एक देश का गठन हो सके ये बड़ा कठिन था, क्योंकि वो एक जगह संगठित ही नहीं थे, वो पूरे एशिया, यूरोप, अफ्रीका में फैले हुए थे। तो यहूदियों के मन में जो एक देश बनाने की जो इच्छा हुई तो वो इनके पूर्वजों के देश, यहूदियों का मानना है कि उनके जो पूर्वज का एक देश हुआ करता था, जहां उनके पूर्वज जो है संगठित रूप से एक यहूदियों का देश था, तो देश था पहले एक इजराइल हुआ करता था, ठीक है। तो यहूदियों का जो चाहत था कि जहां हमारे पूर्वजों का देश था इजराइल, वहीं पे एक जो है एक संगठित देश बने। ये जो देख रहे हैं जेरूसलम वाला एरिया, तो ये इजराइल का पुराना उनके पूर्वजों का एक देश हुआ करता था, ऐसा यहूदियों का मानना है। तो यहूदी लोगों के जो मन में इच्छा हुई कि हमारा एक देश हो, तो उन्होंने सोचा कि वो उसी जगह पे हो जहाँ कभी हमारे पूर्वजों का हुआ करता था। लेकिन ये अब इतना आसान नहीं था, क्योंकि इस जगह पे जो है अभी ऑटोमन साम्राज्य का कब्जा था। उस्मानिया साम्राज्य उसे हिंदी में कहते हैं, या फिर इंग्लिश में उसे यूरोपियन जो है वो ऑटोमन साम्राज्य कहते हैं, और एशिया में उस्मानिया साम्राज्य कहा जाता है। तो वहाँ पे अब ऑटोमन साम्राज्य या उस्मानिया साम्राज्य का अधिकार था, ठीक है। तो ये इतना आसान नहीं था। 19वीं सदी के मध्य आते आते जो है यहूदियों के मन में जो है इजराइल नाम की जो ये इच्छा जगी उस फिलिस्तीन वाले एरिया पे जहां इस वक्त ऑटोमन साम्राज्य का कब्जा था, उसे पूरा फिलिस्तीन कहा जाता था। तो वहाँ पे जो ये इजरायलियों के मन में जो देश की इच्छा उठी, इसी को Zionism या फिर यहूदीवाद कहा जाता है, ठीक है। और इसके जनक याद रखेंगे, यहूदीवाद के या फिर Zionism के जनक थियोडोर हर्जल, इनका नाम था थियोडोर हर्जल। ये यहूदीवाद या फिर Zionism के जनक माने जाते हैं, एग्जाम के दृष्टिकोण से याद रखेंगे थियोडोर हर्जल।
ठीक है, इस समय तक जो है 19वीं सदी के मध्य आते आते यूरोप के कई हिस्सों में यहूदियों पे जो है अत्याचार होने शुरू हो चुके थे। और इसका कारण यह था कि जब राष्ट्रवाद की जब भावना जगी तो लोग एक जैसे रहन सहन वाले, एक जैसे धर्म को मानने वाले लोगों में एक अलग देश गठन करने की होड़ लग गई। तो यहूदी एक अलग धर्म के थे और यूरोप में चूंकि ईसाई बहुल क्षेत्र है तो वहाँ पे जो है वो यहूदियों पे धार्मिक आधार पे अत्याचार होने शुरू हो गए। तो इस कारण जो है यूरोप से बहुत से यहूदी जो है वो विस्थापित होकर वहाँ से विस्थापित हो गए, वहाँ से चल, चलना शुरू कर दिए। कहाँ की ओर? तो फिलिस्तीन की ओर, जहाँ कभी वो मानते थे कि उनके पूर्वजों का देश था, जो आज फिलिस्तीन है वो कभी मानते थे कि उनका पूर्वजों का देश था। तो वो 19वीं सदी के मध्य तक बहुत से यहूदी जो है यूरोप से निकलकर फिलिस्तीन की ओर आने लगे। इसी बीच जब 1914 में जब प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ तो उस वक्त ऑटोमन साम्राज्य या फिर ये उस्मानिया साम्राज्य ने जो है यहूदियों को फिलिस्तीन के सभी जो फिलिस्तीन में जो आकर यहूदी बसे थे, यूरोप से आकर, यूरोप के विभिन्न हिस्सों से आकर जो यहूदी बसे थे उन्हें खदेड़ना शुरू कर दिया। लेकिन प्रथम विश्व युद्ध में जो है ऑटोमन साम्राज्य की हार हो जाती है और जो अब फिलिस्तीन वाला जो एरिया था, यहाँ पे ये फिलिस्तीन, ये जॉर्डन सहित, ये उन दिनों पूरा, आज जो ये जॉर्डन है ये उन दिनों फिलिस्तीन वाले हिस्से में ही आता था। तो ये जॉर्डन सहित जो ये फिलिस्तीन है इस पे अब ब्रिटेन का कब्जा होता है। ऑटोमन साम्राज्य हार जाता है, जो आज तुर्की है वही कभी उसका विस्तारित रूप ऑटोमन साम्राज्य कहलाता है। तो अब यहाँ पे ब्रिटेन का कब्जा हो गया, ये पूरा फिलिस्तीन और जॉर्डन वाले क्षेत्र पे अब ब्रिटेन का कब्जा हो गया। बाल्फोर की घोषणा के बारे में जानते हैं, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। 1917 में जो है ब्रिटेन के विदेश सचिव लॉर्ड बाल्फोर और यहूदी नेता रोथस्चाइल्ड, इन दोनों के बीच एक समझौता हुआ, जिसमें लॉर्ड बाल्फोर ने घोषणा की कि ब्रिटेन जो है वो प्रथम विश्व युद्ध के समाप्ति के बाद फिलिस्तीन जो क्षेत्र है उसको यहूदियों की मातृभूमि के रूप में मानने के लिए प्रतिबद्ध है, उसे यहूदियों की मातृभूमि के रूप में विकसित करेगा। ऐसा लॉर्ड बाल्फोर ने घोषणा किया और इसी को जो है बाल्फोर घोषणा कहा जाता है। उन दिनों के ये न्यूज़पेपर में ऐसे आर्टिकल आते थे, Palestine फॉर the Jews, ठीक है। तो ये लॉर्ड बाल्फोर का घोषणा हुआ, ठीक है। उसके बाद में प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हो चुका था। 1920 में जो है इटली में एक San Remo conference हुआ। इस San Remo conference में यूएसए और फ्रांस ने भी ब्रिटेन को ये ऑफिशियली कहा, आधिकारिक तौर पर कहा कि ब्रिटेन जो है वो फिलिस्तीन जो जगह है उसको यहूदियों की मातृभूमि के रूप में विकसित करे, एक ऐसा माहौल बनाए जहां यहूदी जो है संगठित क्षेत्र संगठित रूप से रह सके, लेकिन जो फिलिस्तीन का जो प्रशासन हो उसको स्वयं जो है ब्रिटेन अपने पास रखे, क्योंकि वहाँ पे अरब मुस्लिम ज़्यादा थे और यहूदी यूरोप से, अफ्रीका से, एशिया से विभिन्न क्षेत्रों से जब जाएंगे तो वहाँ पे कोई संकट उत्पन्न ना हो, कोई राजनैतिक संकट उत्पन्न ना हो, इसके लिए जो वहाँ का प्रशासन है वो ब्रिटेन अपने पास में रखे।
ठीक है, इसके बाद जो है अब यहूदियों के मन में एक भय उत्पन्न हुआ कि जहाँ वो जा रहे हैं फिलिस्तीन जो इस वक्त का जगह है वहाँ पे वो जो अपना देश, वहाँ पे अरब की मेजोरिटी है। तो यहूदियों का जो एक भय था कि जब वहाँ स्थानीय शासन की स्थिति आएगी, प्रशासन की स्थिति आएगी, तो कम जनसंख्या की वजह से, क्योंकि वहाँ पे अरब बाहुल जनसंख्या है, पहले से ही वहाँ अरब रह रहे हैं, तो ये कम जनसंख्या की वजह से ये अल्पसंख्यक हो जाएंगे, उन्हें वहाँ स्थानीय शासन प्रशासन में वो जगह नहीं मिल जाएगा। तो ये यहूदियों का एक भय था और इसमें अरब भी इस बात का विरोध कर रहे थे। तो अरब इसलिए विरोध कर रहे थे कि यहूदी जो बाहर से आकर जो बस रहे थे, तो इससे जब स्थानीय शासन की जब बात आएगी तो उसमें यहूदी भी अपना अधिकार मांगेंगे, तो इसलिए अरब विरोध कर रहे थे, वो सत्ता का साझा नहीं करना चाहते थे यहूदियों के साथ। ठीक है, अब ऐसी राजनीतिक परिस्थिति उठ गई थी कि जिसके कारण ब्रिटेन ने जो है, ब्रिटेन का तो पुराना नियम है डिवाइड एंड रूल, तो ब्रिटेन ने यहाँ भी दो टुकड़े कर दिए फिलिस्तीन के, एक जो हो गया, एक फिलिस्तीन रह गया और एक ट्रांस जॉर्डन एरिया हो गया। ये पहले कभी पूरा फिलिस्तीन वाला एरिया हुआ करता था, अब ये इधर देखेंगे तो ये काट के इसको अरब स्टेट जो है सतहत्तर प्रतिशत काट के इस हिस्से को अरब स्टेट बना दिया गया, जिसे ट्रांस जॉर्डन कहा गया। और ये तेईस परसेंट एरिया जो है ये अब मात्र फिलिस्तीन रह गया, जिसके, जिसमें ये ब्रिटेन इजरायलियों को बसाना चाहता था, यहूदियों को बसाना चाहता था, तो ये मात्र तेईस परसेंट अब हिस्सा रह गया था। बाकी ये जो इधर साइड जो मेजोरिटी अरब वाला क्षेत्र था, इसको ब्रिटेन ने पहले ही काट करके अलग कर दिया और इसका एक नाम दे दिया ट्रांस जॉर्डन, जो बाद में आगे चलकर जॉर्डन नामक देश बन गया। ठीक है, अब यहूदियों का जो एक यहूदी चूंकि पूरे Palestine को चाहते थे, वो जो ट्रांस जॉर्डन वाला एरिया सहित यहूदी अपने मातृभूमि के रूप में उस क्षेत्र को मानते थे, लेकिन ब्रिटेन जो था उसे आधा तो सतहत्तर प्रतिशत तो काट चुका था, काट कर अलग एक ट्रांस जॉर्डन नामक देश बना दिया। तो इससे जो है यहूदियों का जो है ब्रिटेन से विश्वास उठ गया और वो यहूदी ब्रिटेन का विरोध करने लगे। हालांकि ब्रिटेन ने ये यहूदियों के पक्ष में ही ये कदम उठाया था, लेकिन यहूदी इससे खुश नहीं थे। यहूदी पूरा Palestine चाहते थे जिसमें जॉर्डन वाला एरिया भी आता था, तो इससे ब्रिटेन का विरोध करने लगे यहूदी। इन्हीं दिनों जो है पोलैंड और पूर्वी यूरोप में यहूदियों के साथ काफ़ी अत्याचार होना शुरू हो गया। जर्मनी में भी हिटलर के राज के शुरुआत से ही लाखों यहूदियों का कत्लेआम शुरू हो गया। इस कारण जो है यहूदी अपनी आखिरी उम्मीद लेकर जो है फिलिस्तीन पहुंचे कि जहां उनके पूर्वज पूर्वजों का एक देश हुआ करता था वो अब उनका देश बने। तो इसी आखिरी उम्मीद के साथ जो है अब यहूदी यूरोप के विभिन्न हिस्सों से आखिरी उम्मीद लेकर फिलिस्तीन पहुंचते हैं। अब लाखों की संख्या में जब यहूदी जो है फिलिस्तीन पहुंचने लगे तो इस पर अरब और यहूदियों के बीच संघर्ष आरंभ हो गया। देखिए, कभी भी जब एक ही जगह पे लाखों की संख्या में अगर कहीं से लोग आकर बसने लगते हैं तो सिर्फ ये उन्हीं को समस्या नहीं होती है जो बाहर से आके बस रहे हैं, वहाँ के जो लोकल, जो स्थानीय लोग हैं उनके लिए भी ये समस्या उत्पन्न हो जाती है। रोजी रोटी की समस्या उत्पन्न हो जाती है, रहने का, आवास का, इन सब का समस्या वहाँ के स्थानीय लोगों को उत्पन्न भी हो जाती है। तो इस कारण जो है यहूदियों और फिलिस्तीन के बीच जो है संघर्ष आरंभ हो जाता है। और ये संघर्ष एक बड़ा रूप तब लेता है जब 1936 में एक मुस्लिम धर्मगुरु की हत्या हो जाती है और इसका आरोप जो है ये ब्रिटिश फौज पर लगाया जाता है कि इन्होंने यहूदियों का समर्थन करने के लिए जो है एक मुस्लिम धर्मगुरु की हत्या कर देती है। इसके बाद जो है अरब लोग विद्रोह कर देते हैं। अब द्वितीय विश्व युद्ध का जब शुरुआत हो जाता है तो इसी शुरुआत से ही अरब और यहूदियों के बीच जो है संघर्ष आरंभ हो जाता है और वो सशस्त्र संघर्ष आरंभ हो जाता है। यानी जो कल तक छोटे मोटे झड़प होते थे वो अब शस्त्र के रूप में शस्त्र का रूप ले लेती है। अब दोनों ओर से हथियार उठा ले जाते हैं, इधर यहूदी भी हथियार उठा लेते हैं, उधर अरब भी हथियार उठा लेते हैं। अब दोनों के बीच सशस्त्र संघर्ष शुरू हो जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो जाता है और द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्ति के बाद जो है ब्रिटेन जो है वो पहले जैसे मजबूत स्थिति में नहीं रहता है। अब ये जरूर जानते हो कि द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्ति के बाद दुनिया में दो जो है दो सुपर पावर का जन्म हुआ, एक हुआ सोवियत संघ और दूसरा हुआ यूएसए। तो अब ब्रिटेन जो था, जो ब्रिटेन द्वितीय विश्व युद्ध से पहले जो मजबूत स्थिति में था वो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद वाली मजबूत स्थिति में ब्रिटेन अब नहीं रहा, ठीक है। और इधर यहूदियों और अरब के दंगों से तंग आकर जो है ब्रिटेन ने उस फिलिस्तीन मामले को यूएन में ले जाना जरूरी समझा और उसने यूएन में, जो कि यूएन का गठन द्वितीय विश्व युद्ध के जस्ट बाद 1945 में ही हो गया था, तो ब्रिटेन ने जो है फिलिस्तीन मामले को यूएन में ले गया और वहां से अब फिलिस्तीन मामले से ब्रिटेन अपने आप को पूरी तरह से अलग कर लिया। उसने अपने आप को पूरी तरह से अलग कर लिया क्योंकि वो यहूदी और अरब के दंगों से वो तंग आ गया था, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में यूएन ने जो है फिलिस्तीन को दो हिस्सों में भागने के लिए एक प्रस्ताव रखते हैं और वो इस तरह का एक मैप जारी करते हैं। इस मैप में देखिए, ये जो भूरे रंग का आप देख रहे हैं ये उन्होंने अरब को देना जरूरी समझा और ये जो ब्लू रंग का, नीले रंग का जो आप देख रहे हैं ये इसके लिए उन्होंने यहूदियों को देना जरूरी समझा। तो ये यूएन का एक प्रस्ताव था कि अरब और यहूदी इस पे मान जाए, लेकिन चूंकि ये इतना जटिल था अरब इस पे नहीं माने और इस कारण जो है इसका सीमा निर्धारण नहीं हो सका। और सबसे जो मेन मुद्दा फंस रहा था वो जेरूसलम वाले एरिया पे फंस रहा था। अब जेरूसलम चूंकि तीन धर्मों का पवित्र स्थल है, यहाँ ईसाइयों का भी पवित्र स्थल है, यहूदियों का भी पवित्र स्थल है और अरब का भी पवित्र स्थल है, तो इसलिए यहाँ पे ये जो मेन मामला जो यहाँ फंसा तो इसके लिए जो है अरब नहीं माने, चूंकि यूएन ने कहा था कि जो जेरूसलम वाला एरिया है ये तीन धर्मों का पवित्र स्थल है, इसलिए इसे अंतर्राष्ट्रीय प्रबंधन के अंतर्गत रखा जाए। लेकिन अरब इस बात पे नहीं माने, अरब जेरूसलम का प्रशासन चाहते थे और वो यहूदियों को इतना जमीन भी देने से इनकार थे, ठीक है।
अब यूएन का यह प्रस्ताव तो यहूदियों को मंजूर था, लेकिन अरब जो है इसको मानने से साफ साफ इनकार कर देते हैं। 1948 आते आते जो है ब्रिटेन अपनी सेना जो है वहां से हटा लेता है। ब्रिटेन की सेना हटते ही यहूदियों ने मौका पाकर 14 मई 1948 को स्वतंत्रता की घोषणा करते हुए एक नए देश इजराइल की घोषणा कर दी, जबकि सीमा का बंटवारा अभी इजराइल और Palestine के बीच सीमा का बंटवारा नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी जो है ब्रिटेन के हटते ही यहूदियों ने एक इजराइल देश की घोषणा 14 मई 1948 को कर दी। इसके अगले ही दिन मिस्र, जॉर्डन, इराक, सीरिया और लेबनान, जो मूलतः अरब कंट्री थे, इन्होंने इजराइल पर हमला कर दिया और इसी युद्ध को जो है फर्स्ट अरब इजराइल वॉर कहा जाता है। ठीक है, फर्स्ट अरब इजराइल वॉर जो है ये 15 मई 1948 से 10 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक चलता है और इस युद्ध में जो है इजराइल जीत जाते हैं। इस युद्ध में इजराइल के जीत का ये कारण था क्योंकि इजराइल जो है वो अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहा था, उसके पास अब दूसरा कोई आसरा नहीं था। वो इसी उम्मीद के साथ लड़ रहा था कि अगर यहाँ हारे तो अब हम कहीं के नहीं रहेंगे, यूरोप से हम भगाए जा चुके हैं, अब कहीं के नहीं रहेंगे। तो यहूदी जो है वो पूरे जी जान से लड़े, जबकि अरब में जो था, अरब कंट्री के पास एक मजबूत संगठन का अभाव था, एक मजबूत लीडर का अभाव था, जिसके कारण अरब इस युद्ध में हार जाते हैं। और इस युद्ध में इजराइल को बाहरी मदद भी, ब्रिटेन से भी मदद मिलता है, यूएसए से भी मदद मिलता है, जिसके कारण इजराइल इस युद्ध में जीत जाते हैं। और इस तरह से जो है उन्नीस सौ उनचास में जॉर्डन और इजराइल के बीच सीमा का निर्धारण होता है, जिसे ग्रीन लाइन कहा जाता है। ये ये वाला क्षेत्र जो है इसके इस पार जो है जॉर्डन अपना क्षेत्र मान लेता है और ये वाला इजराइल अपना मान लेता है। तो ये इजराइल और जॉर्डन के बीच में जो एक ग्रीन लाइन का क्षेत्र कहलाता है और इन दोनों के बीच जब संधि हो जाता है तो 11 मई उन्नीस सौ उनचास को जो है इजराइल को भी यूएन की मान्यता मिल जाती है और इस तरह से जो है दुनिया के नक्शे पे एक इजराइल नामक देश का उदय होता है। ठीक है, आई होप कि आपके सारे कंफ्यूजन इजराइल के जो उदय से या फिर इजराइल के दुनिया के नक्शे पे उदय से या फिर उसके इतिहास से जो भी कंफ्यूजन होंगे दूर हुए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।